ये है बजाज प्लेटना हंड्रेट का इस साल का सबसे लेटेस्ट मॉडल जिसमें कमपनी ने बहुत सारे बदलाब कर दिये हैं और जिसकी वज़े से इसकी परफॉर्मेंस और मालेज पर असर पड़ा है हाली में इसकी कीमत में भी बदलाब किया गया है इन सभी चीजों को जानने के साथ साथ ये भी जानेंगे कमपनी अपनी इस बाइक पर कितने साल की वरंटी देती है और कितने किलोमीटर तक वरंटी देती है इस बाइक के सभी प्रोस एंड कौन के बारे में जानेंगे यानि आज़े आज़ें करों के सब्सक्राइब करने के साथ बैल आइकन को अल पर सेट कर लीजिए क्योंकि इस बाइक के बहुत सारी कंप्रीटर और डिक मार्केट में अवेलेबल है उनके साथ में बहुती जल चैनल पर मैसिव कंपरिजन वाली वीडियो आने वाली है चैनल सब्सक्राइब होगा तो वीडियो सबसे पहले आपको मिल जाएगी नमस्कार दोस्तों मैं हर्स हाजरूम सभी के सामने एक वाफिर से एक और न्यू बाइक के साथ आईए गाईस सबसे पहले बात करते हैं इसके डिजैन की यह इस बाइक का ब्लैक विट रेड डिकल्स कलर है आईए गाईस अब मैं आपको इस बाइक के हैंडल, हैड और ORVM का डिजैन दिखाता हूँ यह देखिए इसके हैड पर कंपनी ने जो वाइजर दिया है वो बॉडी कलर में ही दिया है जिस पर आपको काफी अच्छी ग्राफिक्स मिल जाएंगे और इसी के साथ साथ आपको इसमें DRL भी मिलते हैं हैड लाइट की अगर बात की जाए तो इस बाइक में आपको complete halogen bulb के साथ में हैड लाइट मिलती है Platinum में आपको Flexible Sight Turn Indigator मिलते हैं जिसमें कमपनी ने Halogen Bulb का ही यूज किया है Front Suspension की अगर बात की जाए तो इस बाइक में आपको Tele Scopic Suspension मिलते हैं और अगर Front Madguard की बात की जाए तो वो आपको Body Color में ही मिलेगा इसके Suspension पर आप देख सकते हैं कमपनी ने Comfort Tech को मेंशन किया है और Anti-Skirt Breaking को भी मेंशन किया है Donal Side में आपको Reflector भी मिलते हैं Platinum 100 में आपको 17 Inches के Alloy Wheels मिलते हैं जिनका Pattern को चेस तरीके का है इस बाइक में आपको White Color के Alloys मिलते हैं Front Tire की अगर बात की जाए तो कमपनी ने इसमें JK Company के Tube Less Tire दिये हैं जिसका Size भी मैं आपको दिखा देता हूँ Breaking System की अगर बात की जाए तो इस बाइक में आपको CBS मिलता है इसका मतलब होता है Combi Breaking System आईए गाइस अब मैं आपको इस बाइक की टैंक का डिजाइन दिखाता हूँ जो कि कोचेस तरीके का है आप देख सकते हैं Platinum का Sticker लगा है जो कि इसके लुक को और भी Enhance कर रहा है Platinum 100 में आपको 11 लीटर की Fuel Tank Capacity मिलती है जबकि इसी सेग्मेंट में Other Bikes में आपको 9.89 लीटर और 10 लीटर की Fuel Tank Capacity मिलती है इसमें आपको सबसे ज़्यादा मिलती है आईए गाइस अब मैं आपको इस बाइक के Handle ORBM का Design दिखाता हूँ जो कि कुछ इस तरीके का है Left Handle पर कुछ Feature Button दिये हैं आईए उनको देखते हैं सबसे पहले तो एक Passing Switch मिलता है उसके नीचे आपको यहाँ पर एक Low Beam High Beam Switch मिलता है और उसके नीचे आपको Side Hand Indigator Switch मिलता है और उसके नीचे आपको एक Horn का Switch मिलता है आईए देखते हैं Right Handle पर आपको Dedicated Headlight को On-Up करने के लिए Switch दिया है और उसके नीचे आपको एक Self का Switch मिलता है अब मैं आपको इस Bike की चावी दिखाता हूँ जो की कुछ इस तरीके की है नॉर्मल चावी मिलती है कोई भी आपको इस Bike में Wave की नहीं मिलती है आईए फटापाट से इसकी चावी को करते हैं Insight और इसके करते हैं Ignition को On और मैं आपको दिखाता हूँ इसके जो Instrument Cluster की Starting है वो कुछ इस तरीके से होती है आप देख सकते हैं Dedicated Headlamp को On Up करने के लिए यहां पर Switch दिया हुआ है इससे आप जब Bike Off होगी याने की Engine Start नहीं होगा तब भी आप इसकी Headlight को On Up कर सकते हो Ignition को On करते ही इसकी Tail Light भी Automatically On हो जाती है इसमें भी आपको Halogen Bulb ही मिलता है Platinum 100 में आपको Single Horn मिलता है जो की काफी ज़्यादा Loud है और आपको इस Bike में Company Fitted Cress Guard मिलता है जो की काफी अच्छी बात है Safety Point Review से आईए गाईस अब वहाँ की बात करते हैं जहां से इसकी Performance निकल कर आती है जी हाँ आप बिल्कुल ठीक समझे इसके Engine की सबसे पहले तो मैं आपको इस Bike का Additional Point दिखाना चाहूँगा इस Bike में आपको Carburetor मिलता है जो लोग भी FI Bike नहीं लेना चाते हैं उन लोग के लिए ये Bike सबसे Perfect Bike है ये Bike उन लोग के लिए सबसे जबरदर्सत हैं जो लोग भी Fairy वाले हैं Milkman है या फिर Delivery Boy है Mostly ये Data निकल कर आया है जो भी FI Bike हैं Fairy वाले या फिर Delivery Boy उनको चला रही है उनमें बहुत सारी Problem आ रही है उनको बार बार Pump Change कराना पड़ रहा है इस वज़े से ये Bike उन लोग लिए सबसे बहतर Bike है इस Bike में आपको 102 CC का Single Cylinder BS6 2 Valve 4 Stock Engine मिलता है इसमें आपको Fuel Injection नहीं मिलता है इसके Engine की MagZone Power है 7.9 BHP की और इसका MagZone Torque है 8.34 Nm का Platinum 100 में आपको 4 Speed Manual Transmission के साथ Gearbox मिलता है जिसका Pattern है All Down यानि की सब भी Gear आगे की तरफ ही लगेंगे और इस Bike में Safety Point of View से Side Extend Engine Cut-Off Feature भी मिलता है जो की काफी अच्छी बात है इस Bike में आपको Clear Footrest काफी चोड़ा मिलता है आप लोग देख सकते हैं काफी ज़्यादा Comfortable है Lady Footrest मिलता है Sardi Guard मिलता है आईए गाईस आप बात करते हैं इसके Rear Suspension की इसमें आपको Spring on Spring with Nitrox Gas Canister Suspension मिलते हैं जो की इस सेगमेंट में आपको इसी Bike में सबसे अच्छे Suspension मिलते हैं आप देख सकते हैं यहाँ पर 100 Comfort Echo कंपनी ने मैंसन किया है यही तो है इस Bike की Comfort का राज अब मैं आपको Left Side से यह Bike फुल फ्रेम में दिखाता हूँ जो की कुछ इस तरीके का लुक प्रोवाइट करा रही है इस सेगमेंट में आपको इस Bike में सबसे लंबी सीड देखने को मिलती है यह है इस Bike की Rear Profile आप देख सकते हैं Complete Halogen Bulf के साथ में आपको इसकी Tail Light मिलती है Flexible Sight Turn Indigator मिलते हैं जिसमें कमपनी ने Bulf का ही यूज किया है Solid Metal की Black Color की आपको इसमें Grabrel मिलती है और इसकी Seed का Design कुछ इस तरीके का है बजाज Platinum की Seed बहुत ही ज़्यादा Comfortable होती है और इसी के साथ साथ बहुत ही ज़्यादा Soft भी होती है आईए गाईज अब मैं आपको इसके Rear Tire के बारे में भी बताता हूँ Rear में भी आपको JK Company का ही Tubless Tire मिलता है लेकिन इसका Size थोड़ा सा चोड़ा है आप लोग देख सकते हैं जो कि है 3.0 इसके Exhaust का Pattern कुछ इस तरीके का है Single Muffler मिलता है जिसमें कंप्री ने Chrome का यूज किया है जो कि इसके Look को और भी Enhance कर रहा है आप देख सकते हैं यहाँ पर कंप्री ने Kombi Breaking System लगा कर दिया है यह देखिए Platinum 100 में आपको के के Start का भी Feature मिलता है आईए गाइस अब मैं आपको यह बाइक स्टार्ट करके दिखाता हूँ इसके सभी Electrical Features दिखाता हूँ और इसी के साथ साथ मैं आपको इस बाइक के Engine का Sound भी सुनाऊंगा और मैं आपको इसका Exhaust Node भी सुनाता हूँ Ignition को On करते ही इसके DRL और इसकी Tail Light automatically On हो जाती है Headlight को आप Manually On Off कर सकते हो आप इसके Sight Turn Indicator भी देख लीजिए आईए गाइस अब मैं आपको पास से भी View दिखाता हूँ Single Press में यह बाइक जो है वो स्टार्ट हो जाती है और टर leistना नंड़क, द्योजब का téma उड़क, घ्वेश, गाइस. लेफ वो चुजब को व drifting का इस सकते ही प्रेश थे दräभी आपका का यह थे बाइस्पटाम, कि उवेश, कि रईस्टा इसके ऑपकाना अवीक, द कर सित का चुजब करये मैं स्पेसल थैंक्स कहना चाहूंगा अमित एंड असेत आटो सेल्स सर्विस को जिनोंने ये बाइक मुझे प्रॉपर रिव्यू के लिए प्रोवाइड की है इनका ये सोरूम उत्तर प्रदेश के इटावा जले के जस्वंत नगर सहर में है सैफाई रोड पर इनके यहां पर बजाज की सभी बाइक मिलती है यहां का स्टाव बहुत ज़्यादा कॉपरेटिव है आपको यहां से बाइक लेने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी इनके पास सभी बाइक all time available रहती है यदि कोई available नहीं है तो वो आपको जल्दी से जल्दी available करा देंगे इनके सोरूम का contact number और address मैं आपको इस वीडियो के description में दे दूँगा यहाँ पर आप बजाज की bike की service भी करा सकते हैं यदि आप इस वीडियो को देखने के बाद इस सोरूम पर जा रहे हैं तो आप वहाँ पर जाकर जरूर बताएं कि मैंने technical sht youtube चैनल पर वीडियो देखी थी वो देखकर मैं आया हूँ हो सकता है आपको हमारी तरफ से कुछ additional discount भी देखने को मिले आईए guys अब बात करते हैं इसके price, mileage, warranty, pros and cons और मेरे final opinion की बजाज company अपनी इस bike पर 5 साल की standard warranty देती है और 75,000 km तक standard warranty देती है जो कि other company के comparison में काफी जादा है एक बहुती most important बात है यदि आपके पास में या बात पहले से है या फिर आप इस bike को खरीदने का plan बना चुके हो तो आपको इसके spare parts की भी जरूवत पड़ेगी और आपको इसके additional accessories की भी जरूवत पड़ेगी यदि आपके local market में वो आपको नहीं मिल रहे है तो आपको बिल्कुल भी परिसान होने की जरूवत नहीं है या फिर ज़्यादा कीमत पर मिल रहे है तो भी आपको ज़्यादा परिसान होने की जरूवत नहीं है आपको इस वीडियो के description में जाना है मैं आपको इसके सभी parts के link दे दूँगा और इसके सभी additional accessories के भी link दे दूँगा जहाँ पर आप click करके उनको heavy discount पे best offer में खरीच सकते है mileage के अगर बात की जाए तो आप इस bike से maximum 85 तक का mileage निकाल सकते हो फिर वो आपकी riding पर depend करता है आपका इस bike को लेके क्या experience है mileage को लेके please comment करके जरूर बताएं price के अगर बात की जाए तो यह bike आपको 80,000 तक on road मिल जाएगी price का आपके बल rough idea माने क्योंकि हर state की, हर district की और हर सूरूम की अलग-अलग price होती है यदि किसी भी कारण की वज़े से यह bike आपको पसंद नहीं आ रही है और आप 100 या फिर 110 CC की segment की ही bike लेना चाते हो तो आपको बिलकुल भी परिसान होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि मैंने इस segment में बहुत सारी bikes का review किया है, जो की हाल ही में launch हुई है, और इसी के साथ सा जिनके old model आते थे, आप जिनके new model आ गए है, सभी के मैंने dedicated review कर दिये हैं, जो की already channel पर available है, और केवल इतना ही नहीं मैंने उनका massive comparison भी किया है, मैंने detail में बताया है कौन सी bike किस से बैतर है, आपको कौन सी bike खरीदनी चाहिए, dedicated playlist बनी हुई है, bike की भी और bike comparison की भी, सभी के link मैं आपको i button में और इस video के description में दे दूँगा, आईए guys अब बात करते हैं इसके pros and con की, सबसे पहले बात करेंगे इसके pros की, यानि की positive point की, इस bike में आपको carburetor मिलता है, इस segment में आपको इस bike की सबसे सही कीमत मिलती है, diviless tire मिलते हैं और आपको इसमें सबसे ज़्यादा mileage मिलती है, corn की अगर बात की जाए तो इसका carburetor ही corn है क्यों, जिन लोगों को भी fi पसंद है, carburetor पसंद नहीं है तो उनको obviously ये corn लगेगा आईए guys, अब बात करते हैं मेरे final opinion की, जो जो मैंने आपको इस bike के positive point बताए हैं यदि आपको वो चाहिए, तो मैं आपको ये bike 100% recommend करता हूँ लेकिन जिस किसी को भी fi चाहिए, मैं उनको ये bike recommend नहीं करता हूँ मैं ये उम्मीद करता हूँ कि आपके सभी सवालों के जबाब आपको इसी वीडियो में आसान सब्दों में मिल गए होंगे, आप अपना experience कमेंट के माध्यम से जरूर सेयर करें बहुत ही जल इसके और भी massive comparison आने वाले हैं, आप चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए बेल आइकन को और पर सेट कर लीजिए जैसे सबसे पहले वीडियो का notification आपको मिल जाएगा तो दोस्तों बस फलाल कि इस वीडियो में तरहीं मुझे उमीदे वीडियो आपको पसंद आई होगे झाल झाल